दोस्तों, अगर आप भी एक csc vle है और यूटीआई से पैन पोर्टल पे काम करते हैं, पैन कार्ड बनाते हैं, पैन कार्ड सुधारते हैं, नया पैन कार्ड के लिए आवेदन देते हैं, पैन कार्ड को दोबारा रिप्रिंट करते हैं, तो आपके लिए यूटीआई ने एक नोटिस जारी किया है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ वो नोटिस में क्या है और इसका क्या प्रभाव आपके ऊपर पड़ने वाला है। तो चलिए हम पैन लिख के यहाँ पे सर्च कर ले रहे हैं अपने डिजिटल सेवा पोर्टल पे और पैन ई के वाई सी सर्विसेज पे हम क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद एक बार और क्लिक here करना है, मतलब लॉगिन कर लेना है हमें यहाँ पे। और यहाँ पे देखिए जिस नोटिफिकेशन के बारे में मैं बता रहा था वो ये है। इस पे क्या लिखा आ रहा है, dear users, OTP based two factor authentication is going to be enabled for PSA. जिन्हें पीएसए नहीं पता है मैं आपको बता दूं, csc और जितने भी एजेंट आईडी होती है, एडमिन आईडी होती है, वो सारे पीएसए के अंदर ही आती है यूटीआई के। To log in into application, the OTP will be sent on register mobile number and email ID as per UTI TSL records. Kindly verify the same using change profile option. तो इसका सीधा सीधा मतलब ये है कि अब कुछ दिनों के बाद से अगर आप इस पे लॉगिन करोगे अपने यूटीआई पैन पोर्टल पे, तो क्या होगा कि आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है जो आपने यूटीआई में दिया है, अगर आपका csc के थ्रू लॉगिन होता है तो मोटा-मोटी समझिए कि जो आपने csc में दे रखा है, अगर आपने चेंज नहीं किया है तो जो आपने csc में दे रखा है उसी नंबर पे या उसी ईमेल आईडी पे ओटीपी जाएगा, जो यहाँ पे आपको सबमिट करके लॉगिन करना पड़ेगा, जिसे कि हम टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन बोलते हैं। तो ये तो हो गया नोटिफिकेशन का बात। तो चलिए आपको पता कैसे चलेगा कि आपने कौन सा मोबाइल नंबर जो है वो यहाँ पे दिया है और किस पे ओटीपी जाएगा। तो हमें क्या करना है, सर्विस पे आना है। सर्विस वाले ऑप्शन पे आके यहाँ पे एक हमें दिखेगा मेन्यू चेंज प्रोफाइल, इस पे हम क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं कि आपका जो डिटेल है जैसे कि नाम, एड्रेस, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी आपको यहाँ पे दिख जाएगा। अगर आपके अनुसार ये मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी अभी आप यूज कर रहे हैं तो ठीक है, वरना आप इसे एडिट करके चेंज कर सकते हैं ताकि आपका जो लॉगिन है वो आज भी हो और कल भी हो, फ्यूचर में आपको किसी तरह की कोई दिक्कत ना आए। इस वीडियो के माध्यम से बस यही छोटी सी जानकारी आपको देनी थी दोस्तों। आप लोग वीडियो को देख लेते हैं बट चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब किया कीजिए, थोड़ा मोटिवेट कीजिए हमें भी, ताकि वीडियो बनाने में थोड़ा मन भी लगे हमें। तो फिर से मिलूंगा किसी अदर टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।